Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study अभी आप सक्सेस। मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा। आपका स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel SKM study पर। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचती रहे। ठीक है, हम पूरा आपको क्लास 12 Biology आपको पढ़ा चुके हैं। तो आज हम देखेंगे कि जो जीव विज्ञान यूपी बोर्ड जो जो जीव विज्ञान का है 2021 और 22 में क्या सिलेबस रहेगा, कैसे पढ़ाई करनी है और कैसे आप 70 में 70 पूरा गेन करेंगे। 70 में 70 आपको पूरा गेन करेंगे। कितने कितने अंक, कितने कितने नंबर के किस किस चैप्टर से पूछे जाएंगे, पूरा आपको हम अच्छे से समझाएंगे। तो बिल्कुल वीडियो को पूरा का पूरा देखिए, मिस नहीं करना है। और पूरा मैं क्लास 12 का सिलेबस जो है उसको पढ़ा के अपलोड कर दिया हूं, तो जाके वहां पे वॉच कीजिए और अच्छा सा एक प्यारा सा नोट्स बनाइए। तो जो 2020-21 में था वही 2021 और 22 में भी रहने वाला है, सेम रहेगा। 30% जो पिछले साल का सिलेबस था इस बार भी वही आपका क्लास 12 Biology का सिलेबस रहने वाला है। तो देखेंगे कि क्या क्या आपका निकाला गया है, क्या क्या 2022 Board pariksha के लिए नहीं पढ़ना है, ठीक है ना। तो सबसे पहले देखेंगे जीवों में जनन। जीवों में जनन आपको पढ़ना ही नहीं है, यह काट दिया गया है, तो जीवों में जनन आप नहीं पढ़ेंगे। और क्या नहीं पढ़ना है आपको, विकास। विकास भी जो आपका चैप्टर है इवोल्यूशन, इसको भी आपको नहीं पढ़ना है, यह भी आपके यूपी Board pariksha के सिलेबस से निकाल दिया गया है। वहीं पर खाद्य उत्पादन में वृद्धि की कार्यनीति भी आपको नहीं पढ़ना है, ये भी निकाल दिया गया है। और साथ ही साथ पारितंत्र भी नहीं पढ़ना है, इसको भी निकाल दिया गया है। और पर्यावरण के मुद्दे, इसको भी नहीं पढ़ना है। यानी कुल मिला के 5 चैप्टर की कटौती कर दी गई है। पूरा 16 है, 16 में से 5, तब भी आपको 11 चैप्टर पढ़ने हैं, क्योंकि 5 चैप्टर निकाल दिए गए हैं, आपको 11 चैप्टर पढ़ने हैं। अभी 11 चैप्टर में से सबसे ज़्यादा अंक किस चैप्टर से आएंगे उसको मैं आपको अच्छे से बताऊंगा, ठीक है ना। और किस तरीके से आपको तैयार करना है, हर एक चीज़ आपको बताने वाले हैं। तो ये तो आपका सिलेबस नहीं पढ़ना, ध्यान दे, जीवन जनन आपको नहीं पढ़ना है, विकास नहीं पढ़ना है, खाद्य उत्पादन में वृद्धि की कार्यनीति नहीं पढ़ना है, पारितंत्र नहीं पढ़ना है, पर्यावरण के मुद्दे ये भी आपको नहीं पढ़ना है। तो इन सबको आप पढ़ने की जरूरत बिल्कुल भी है ही नहीं। क्या क्या पढ़ना है, तो 70% जो सिलेबस है वो देखो नीचे है निम्नमत। तो यहाँ पे देख सकते हैं जनन, जनन में कई भाग हैं, जैसे कि जीव में जनन है, पुष्पी पादपों में मानव और जनन स्वास्थ्य। यहाँ से अगर आप देखेंगे तो 14 अंक का आने वाला है, ठीक है ना।
तो चलिए देख लेते हैं। और पूरा सौ अंकों का रहेगा, सत्तर आपको लिखित और तीस नंबर प्रयोगात्मक आपको मिलेगा, जो कि यह स्कूल से मिलेगा। और यह तो आपको जब एग्ज़ाम देंगे तब समय तीन घंटे पंद्रह मिनट का रहेगा, पंद्रह मिनट आपको पढ़ने के लिए दिया जाएगा, पेपर सत्तर अंक का रहने वाला है। इसको जनन से देखेंगे तो जनन में तीन चैप्टर हैं, पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन, मानव जनन और जनन स्वास्थ्य, ये तीन चैप्टर तैयार करेंगे तो चौदह अंक आपका बन जाएगा। जीव विज्ञान और मानव कल्याण कल्याण अनुवांशिकी और विकास तैयार करेंगे तो अठारह अंक का, फिर चौदह दस चौदह टोटल बोले तो सत्तर बनने वाला है। तो चलिए हम लोग अच्छे से जानते हैं। अगर जनन जनन में क्या क्या पढ़ेंगे, पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन पूरा पढ़ना है, मानव जनन और जनन स्वास्थ्य, यदि ये तीन चैप्टर तैयार कर लेंगे जनन में से तो आपका चौदह अंक यहाँ से बन जाएगा, चौदह अंक यहाँ से आपका बन जाएगा, कोई आपसे छीन नहीं सकता, ठीक है ना। तो चौदह अंक के लिए आपको कितने चैप्टर पढ़ना है, तो चौदह अंक के लिए आपके कुल तीन चैप्टर चैप्टर पढ़ना है। कौन कौन से याद कर लीजिए, पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन, मानव जनन, जनन स्वास्थ्य। अब पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन में क्या क्या पढ़ेंगे, क्योंकि आपके मन में रहेगा ना सर क्या क्या पढ़े, तो पुष्प की संरचना पढ़ लेना, नर एवं मादा युग्मकोद्भिद का विकास पढ़ लेना, परागण और इसके प्रकार, साथ ही साथ अभिकर्मक एवं उदाहरण, बहिर्प्रजनन युक्तियाँ, पराग स्त्री संकरण, दोहरा निषेचन, निषेचन पश्च घटनाएं, भ्रूणपोष एवं भ्रूण का परिवर्धन, बीज का विकास एवं फल का निर्माण, विशेष विधियाँ, जितना भी अगर, अगर इसको पढ़ लेंगे तो यहीं से आएगा, इससे बाहर आने वाला नहीं है। वहीं पे अनुवांशिकी में, अनुवांशिकी जो है सबसे ज़्यादा अट्ठारह अंक आपको दिलाएगा। इसमें केवल दो ही चैप्टर पढ़ना है। कौन कौन से? पहला पढ़ना है वंशागति और विविधता, मेंडली वंशागति यानी मेंडली अनुपात से विचलन, यानी कि सिर्फ इसमें बस यही पढ़ना है, वंशागति और विविधता और वंशागति का आणविक आधार। अगर ये दो चैप्टर आप पढ़ लेंगे, ये दो चैप्टर पढ़ लेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए क्योंकि कई इकाई है ना, इकाई में चैप्टर दिए गए हैं आपके, तो यानी चैप्टर नंबर पाँच और चैप्टर नंबर छः पढ़ लेंगे तो आपका अठारह अंक आपका यूपी बोर्ड में बन जाएगा। वहीं पे अगर हम लोग जीव विज्ञान और मानव कल्याण देखें तो इसमें आपको कौन कौन से चैप्टर पढ़ेंगे, मानव स्वास्थ्य और रोग यानी कि सातवां चैप्टर पढ़ लेंगे, सॉरी आठवां है, आठवां चैप्टर पढ़ लेंगे और नौवां चैप्टर पढ़ लेंगे। मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव जो भी है, आई थिंक नौवां ही है, अगर ये दोनों आप पढ़ लेंगे तो आपको चौदह अंक मिल जाएगा। तो मानव स्वास्थ्य और रोग पढ़ना है और मानव कल्याण में सूक्ष्म जीव। और इकाई चार से देखेंगे तो क्या क्या पढ़ना है, दस अंक आने वाला है, जैव प्रौद्योगिकी, और जैव प्रौद्योगिकी एवं उसके प्रयोग, अगर इतना पढ़ लेंगे तो आपका दस अंक का आ जाएगा। और पारिस्थितिकी एवं पर्यावरण में क्या क्या पढ़ेंगे तो चौदह अंक लेना है तो जीव और पर्यावरण, साथ ही साथ जैव विविधता एवं संरक्षण, इतना आप तैयार इधर से कर लेंगे तो आपको चौदह अंक यानी टोटल करेंगे तो आपका कुल सत्तर अंक बन जाएगा। तो सबसे ज़्यादा आपको क्या पढ़ना है, दो चैप्टर देखिए अठारह अंक लेना है तो सिंपल है, वंशागति और विविधता और वंशागति का आणविक आधार, जो कि मैंने पढ़ा के पूरा सिलेबस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो ये आपका सिलेबस है, बस आपको इतना ही पढ़ना है, ठीक है ना, यूपी बोर्ड परीक्षा 2022 के लिए। और अगर ये आप पढ़ लेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट श्योर है कि पंचानवे परसेंट लाने से कोई नहीं रोक सकता। ऐसी वीडियो चाहिए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। ओके दोस्तों, थैंक यू, जय हिंद।